दोस्तों, आज हम आपको बताने वाले हैं, दुनिया के सबसे बहतरीन बॉडी बिल्डर के बारे में, इनकी हिस्ट्री क्या है, ये बॉडी बिल्डर कैसे बने, इन्होंने कौन-कौन से खिताब जीते हैं, सब कुछ हम आपको इनके बारे में बताने वाले हैं, वीडियो चा टेकनिकली देखा जाएं, तो एर्नॉर्ड मूवीज की वज़ए से ज़ादा फेमस रहे हैं, लेकिन रॉनी सिर्फ और बॉडि बॉल्डिंग की वज़ए से फेमस रहे हैं, दोस्तों ये वो खिलाड़ी हैं, जिसने बॉडि बॉल्डिंग के अंदर अपने शरीर को इतना जादा तोड़ा कि ये आज की डेट में सही से चल भी नहीं पाते हैं, इन्होंने काफी सारी back surgeries भी कराई हैं, in fact इन्होंने एक back surgery तो 3 लाख डॉलर, यानि कि 2 करोड 40 लाख रुपे की करवाई थी, और वो भी पूरी तरीके से successful नहीं रह पाई, जब इनसे एक interview में पूछा तो इन्होंने बताया कि इन्हें bodybuilding इतनी जादा पसंद है कि ये जानते हुए भी कि शायद ये बुड़ापे में surgeries की वज़े से चल भी न पाएं, ये bodybuilding कभी नहीं छोड़ेंगे, उनका जन्म 13 माई 1964 को अमेरिका के Louisiana में हुआ, अब इनकी height ती 5 foot 11 inch, और अगर हम इनकी बात करें, तो जो लोग bodybuilding को अच्छी तरह से जानते हैं, वो लोग जानते होंगे कि bodybuilders के दो type के weight होते हैं, एक on season, एक off season, यानि कि जब ये bodybuilding में performance दे रहे होते हैं, उसे बोलते हैं on season, इनका on season weight था 130 से लगबग 135 kg के आसपास, और जिस वक्ती bodybuilding के अंदर performance नहीं दे र 40 kg, इन्होंने 1984 में accounting के अंदर अपनी B.H.C करी, लेकिन इन्हें accountant की job नहीं मिल पाई, उसके बाद इन्होंने football केलना चालू किया, और कहा जाता है कि इन्होंने domino's pizza में काम करना start किया, ये काफी जादा गरीब थे, इन्होंने domino's pizza सिर्फ इस वज़े से join किया, कि इन्हें matter of flag gym join करने की सला दी, और उस वक्त इस gym को brand Dobson नाम के bodybuilder चलाए करते थे, Dobson ने इनका लंबा चोड़ा शरीर देखने के बाद, इन्हें जिम के अंदर free की membership दे दी, लेकिन एक शर्त रखी, कि 1990 में होने वाले Mr. Texas के तायारी, ये Dobson के gym में ही करेंगे, इन्होंने इस श हरा दिया, 1995 में इन्होंने Canada Pro Cup जीता, और उसके बाद देखते ही देखते ही काफी championship जीतते चले गए, इन्हें Mr. Olympia का सबसे बहतरीन खिलाडी माना जाता है, लेकिन काम्याभी इतनी असान भी नहीं थी, इन्होंने काफी मेहनत करी, और ये काफी बार Mr. Olympia हरे, 1902 में Mr. Olympia क अंदर इन्हें कोई भी ranking नहीं मिल पाई, 1904 में इन्हें 15 वी ranking मिली, 1905 में इन्हें 10 वी ranking मिली, 1996 में इन्हें 6 वी ranking मिली, 1997 में 9 वी ranking मिली, जिसके अंदर डॉरियन गेट्स सिक्स इस्थान पर रहेते, लेकिन इन्होंने हिम्मत नहीं आरी, और 2005 में ये Mr. Olympia बन गए, और उसके बाद 8 बाल लगातार ये Mr. Olympia बनते चले गए, कहा जाता है कि इनकी training की खास बात ये थी कि ये पूरे देशी तरीके से training करते थे, यानि कि machines का इस्तमाल ना करके, ये free weights का जादा इस्तमाल करते थे, और कोशिश करते थे कि ये जादा से जादा वजन उठा सके, इन् पूरी दुनिया के अंदर आज भी famous हैं, दोस्तों इस महान खिलाडी को weightlifting का इतना ज्यादा जून रहा है कि इन्होंने 365 कि भी deadlift करी हैं, जिसकी वज़ए से इन्होंने अपने पूरे शरीर को लगबग damage कर लिया है, और काफी surgeries के बाद आज की डेट में ये लंबे distance में प पर्सनल ट्रेनर सूजन से शादी करी और उनके साथ शादी करने के बाद ये काफी खुश रहे, उनसे इन्हें चार बच्चे भी हैं, इनकी चेस्ट और बैक का साइस था साट इंच, आम्स थी 24 इंच, और पैर यानि की लेक्स थे 36 इंच, इन्होंने 365 किलो की deadlift, 363 किलो की bench press, 94 किलो के dumbbell bench press, 143 किलो के military press, 73 किलो के dumbbell shoulder press, 234 किलो के bent over row, 245 किलो के T-bar, 265 किलो के front square, 347 किलो के hack square, 84 किलो के lunges, 333 किलो के barbell shrugs, और 1090 किलो की leg press भी मारी होई है, इस वज़े से इन्हें दुमिया का सबसे top bodybuilder माना जाता है, इन्होंने अपने जिन्दगी में कभी movies नहीं बनाई, लेकिन training videos काफी बनाई है, in fact आज की date में भी काफी gym के अंदर इनकी training videos चलती रहती हैं, जिनकी वज़े से काफी सारे yuva inspire होकर bodybuilding करते हैं, अब जाते जाते में आपको एक बात और बता देता हूँ, क्या आपने कभी सोचा है कि रौनी जैसे bodybuilders पैसा किस तरीके से कमाते हैं, इनके पास काम करने की फुरसत कहा होती है, दरसल अगर आप इनकी दिन्चर्या देखो तो उनका एक basic funda होता है, workout, eat, sleep and repeat, यानि कि मेहनत करना, फिर खाना, फिर सोना और दुबारा से ये चक्र चालू कर देना, अ bodybuilders को कमाने का जरिया कहां से मिलता है, इनके खाने के लिए इतना पैसा कौन देता है, दरसल ये सब होता है sponsorship की वज़े से, जैसे कि रौनी सहाब के साथ भी होता, जब भी इनकी मेहनत को देखके, कोई gym इनको identify कर लेता है, जैसे कि gold gym, तो ये gym वाले bodybuilders को अपनी sponsorship देते ह कि सहाब आप हमारे equipments यूज करिए, हमारा gym फ्री में यूज करिए, हम आपको खाने पीने और रहने की भी सुविदा देंगे, लेकिन बदले में हम आपके posters, आपकी bodybuilding के बहतरीन तरीकों को दुनिया के सामने अपनी sponsorship के थ्रू दिखाएंगे, हम पूरी दुनिया को दिख अब ये नहीं है, कि ये bodybuilder उस particular gym में आके workout करते हैं, लेकिन ये उन gym के proper sponsors होते हैं, और एक बार इस career में अगर sponsorship मिलने शुरू हो गई, तो पैसो की बरसात हो जाती है, लेकिन इस career में एक बात तो जरूर माननी पड़ेगी, कि competition बहुत जादा है, तो sponsorship मिलना कितना भी easy नह जैसे हर साल काफी हजारो bodybuilders की जान जाती है, तो दोस्तों उमीद करते हैं, आपको वीडियो जरूर पसंद आई होगी, इस टाइप के facts और motivational stories सुनने के लिए, हमारे साथ जोडे रहने के लिए, चैनल को subscribe जरूर करिए, और वीडियो को like भी करिए, मिलते हैं next वीडियो मे तब तक के लिए, bye bye